हेलो फ्रेंड्स वर्धन एकेडमी में आप सभी का स्वागत है दोस्तों जो लोग इंडियन नेवी में भरती का इंतजार कर रहे थे उन लोगों के लिए यहां पर एक बहुत बड़ी खुसकबरी है क्योंकि आज इंडियन नेवी ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसक ठीक है तो अगर आप लोग हमाई चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे भवी सिम में भी आने वाली जो भरतिया है उससे भी आप लोग अपडेट रहे हैं तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हो देखते हैं सबसे पहले देख लेते हैं कि चीजी है सिर्फ ओनी को देखेंगे पूरे उसमें और यहां पर देखिए एजुकेश्नल कॉलिफिकेशनस देख लेते हैं सच्छी योग गता यहां पर क्या मांगी गई ब्रांच और क्या है एक्ज़क्यूटिव ब्रांच से जनरल सर्विस हाइड्रो कैडर यह यह ब्रा marks होने चाहिए यहां पर gender wise यहां पर vacancy है तो यहां पर 40 vacancy है वो main के लिए ठीक है आदमियों के लिए है male candidate है इसके लिए bond between जो age limit है वो क्या है आप आपका जन जो है वो 2 जुलाई 1996 से 1 जनवरी 2002 के बीच में आपकी data of worth होनी चाहिए ठीक है बहुत सही इस तरीके से देते हैं तो ज्यादा आसानी रहती है लोगों को समझने में ठीक है आपका जो data of worth है वो इन दोनों के बीच में होना चाहिए फिर है इन बुमें दोनों के लिए है यहाँ पर और यहाँ पर जो वो सेम है विल्कुल जो आपकी data of worth होनी चाहिए वह जैसी उपर दीगे वैसे English in class 10, 10, 12 यहाँ पर देखिए थोड़ा सा अलग है क्योंकि BE या BTEC में आपके 60% मार्क होने चाहिए इसके लावा भी यहाँ पर conditions है कि जो आपका मतलब 9th और 10th और 12th class है उसमें आपके 60% मार्क होने चाहिए इसके लावा भी यह condition है कि आपके English जो subject है उसमें 60% मार्क आप के इन दोनों कक्छाओं में होने चाहिए 10th और 12th में यहाँ पर vacancy है 6 और यह gender male लोगों के लिए मतलब male candidates के लिए है और date of birth वही है इसके बाद ssc pilot ठीक है do same वैसे ही इसमें है 15 vacancy है men and women दोनों के लिए maximum of 3 women only ठीके 15 में सिर्फ 3 women की है बागी सारी men की है और ठीक है वही होनी चाहिए ssc logistics इसमें बी बी टेक इन्हें विद फर्स्ट क्लास और MBA विद फर्स्ट क्लास फर्स्ट क्लास मतलब 60% marks ठीक है फर्स्ट क्लास का मतलब है 60% marks आपके इसमें भी होने चाहिए ठीक है और 20 vacancy है men and women maximum इसमें भी तीन लेडिज जो है वो तीन व ब्रांच में इसमें बी बी टेक वही 60% marks बिल्कुल सेम है 30 यहां पे भी है इसमें भी ठीक है यह में के लिए सिर्फ एसससी इलेक्रिक ब्रांच में इसमें भी सेम वही चीज है इसको आप लोग देख लीजेगा 40 है vacancy men के लिए date of birth वही है एजगेशन ब्रांच में एससस एजुकेशन में first class in msc math operational research with physics in bsc इसमें 6 है इसके बाद first class in msc physics applied physics nuclear physics with maths in bsc इसमें 3 है first class msc chemistry में 1 है 50% in ma English में भी 1 है 50% in ma history इसमें भी 1 है इसके लाब बी बी टेक with minimum 60% mark electronics and communication electrical and electronics electronics and instruments electronics and technomications electrical इसमें 2 vacancy है ठीक है तो इस तरीके से यहाँ पर vacancy के बारे में यहाँ पर बताया गया इसके बाद देखिए यहां who can apply इसमें देख लेते है candidates who have graduate और in the final year with minimum 60% mark मतलब जो लोग या तो graduate हो गया है जिनका इसना तक complete हो गया है या तो प्रेल्ट क्लास में मतलब स्वारी ग्रिजर्शन का उनका लास्ट इयर है ठीक है लास्ट इयर है और उनके लगबग 60% marks होने चाहिए 60% minimum आपके marks होने चाहिए एक्रिग्रेट और equivalent cgpa a university ठीक है यहाँ पर यही दिया गया है कि या तो आप इसना तक complete कर चुके हो या आप उसके लास्ट इयर में हो तो वही लोग इसमें डाल सकते हैं इसके अलाबा यहाँ पर ट्रेनिंग वेगरा बागी चीज़े बताई गए हैं यहाँ पर देखिए Candidates are to register and fill application on Indian Navy website www.joinindiannavy.gov.in जिनको भी form भरना है वो www.joinindiannavy.gov.in पर जाकर वहाँ अपना form भर सकते हैं ठीक है लास्ट में यह क्या दिया है यहाँ पर यह सारी चीज़े दी गए और सबसे बड़ी बात यहाँ पर कि इसमें परिक्षा नहीं होगी की द्वारा आपका चैन किया जाएगा तो जल्दी से जल्दी आप लोग आवे दिन कर दें जिन लोगों को इसमें इंट्रेस्ट है वो लोग तो दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगिए तो प्लीज वीडियो को लाइक ता सेर करें अगर आप लोग